कि आपके उपर बहुत विश्वास करते हैं, आपके पैरेंट्स आपको घर से बाहर भेजते हैं, अपने माता-पिता को हमेशा आपने मन में रखिए, दूसरी चीज आप बच्चों से जो कहना चाहती हूँ, आज कल क्या है, पहले तो घर में बहुत सारे बच्चे होते थे, स लगता है, आपको भुरा नहीं लगना चाहिए, क्योंकि ये वो लोग हैं, जो आपकी चिंता करते हैं, मैं आपको छोटा सा किस्सा सुनाओंगी, एक गाय जंगल में चर रही थी, अचानक उसने देखा एक बाग पीछे दोड़ा, गाय भी भागी जान बचाने के लिए, स तो गया, तू मरेगा, तो बाग ने का, तुम क्या अंसरी हो? तुम भी तो मरोगी दल दल में, उसने का, मैं नहीं मरूँगी, देखना, शाम को जब मालिक ने देखा, गाय नहीं आई, वो दो चार लोगों को लेकर आया, जब देखा, गाय दल दल में फंसी हुई है, वो रसे लाया, लकडी लाया और गाय को निकाल कर बाहर किया, तो गाय ने बाग को कहा, बाग तुझे कोई नहीं निकालेगा, मैंने कहा था ना, जिसको संभालने वाले होते हैं, वो दल-दल में फंसकर नहीं मरता, आपके, आपके जो टीचर्स हैं, आपके टीचर्स और आपके parents आपको संभालने वाले हैं अगर आप उनकी बात मानेंगे आप डांट के पीछे छुपी हुई उनकी चिंता को आप समझेंगे तो आप बुराईयों के और गलतियों के दल-दल में कभी नहीं फंसेंगे इसलिए अपने माता-पिता को विशेश कर अपनी मां का चेहरा अपने दमाग में रखिए अपने दिल में रखिए कि वो आपके उपर कितना विश्वास करते हैं, वो आपकी कितनी चिंता करते हैं, घर पे आपका इंतजार करते हैं, आपके लिए हमेशा वो दुआएं करते हैं, आपके माता पिता जब मंदिर में जाते हैं, खुद के लिए कुछ नहीं मांगते, जब वो बचत करते हैं, उस बुद्धी तीवर हो, आपका मन बहुत सम्रद्ध हो, आपका हर्दय बहुत सम्मेधन शील हो, आप लागता है।